आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं pm kisan में एक नया ऑप्शन आया हुआ है ekyc. और ekyc क्या है, किसके लिए ज़रूरत है, इसकी क्यों ज़रूरत पड़ी और इससे क्या फ़ायदा मिलने वाला है। क्या आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तभी आप ekyc करवा पाएंगे। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर नहीं लिंक है तो आप क्या इसे करा पाएंगे या नहीं करा पाएंगे, कराने से क्या बेनिफिट मिलेगा, नहीं कराने से क्या बेनिफिट होगा, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको इस वीडियो में विस्तार रूप में आपको जानकारी मिलेंगी। तो आप हमारी इस वीडियो में बने रहिए और इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर हमारी इस वीडियो में बने रहना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं आखिर में ekyc की ज़रूरत क्यों पड़ी सरकार को। देखिए, pm kisan का जितने भी किसान को बेनिफिट मिल रहे हैं, बहुत सारे ऐसे किसान हैं जिनके खाते में पैसे मात्र एक या दो किस्त आया हुआ, इसके बाद उसके खाते में पैसे नहीं आ रहे हैं। तो उसके लिए ekyc बहुत ही अच्छा कारगर सिद्ध होंगे। अगर आपके अकाउंट में पैसे नहीं आ रहे हैं, एक या दो, एक या दो किस्त आए हुए हैं, तो आप ekyc करवा लें। और सरकार चाहते हैं कि ekyc प्रत्येक साल हो या एक साल हो, ये तो इसके बारे में सरकार नहीं बताई है, लेकिन ekyc की ज़रूरत जो पड़ी है सरकार को, ये जानकारी करने के लिए कि कौन से हमारे किसान अभी जीवित हैं या उसकी मृत्यु हो चुकी है, वो सरकार को पता नहीं है और उसके खाते में पैसे सरकार डालती जा रही है। अगर उसकी कोई भी किसान की अगर मौत हो चुकी है तो सरकार उसके खाते में पैसे क्यों डालेगी। तो ये सरकार को पता करना है कि किस किसान का मौत हुआ है, किस किसान का मौत नहीं हुआ है, उसके लिए ekyc लेकर के आए हैं। तो ekyc अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो आप नॉर्मल ब्राउज़र में जा कर के कर सकते हैं। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप सीएससी के माध्यम से, बायोमेट्रिक के माध्यम से ekyc को आप पूरा करवा सकते हैं। अगर आप ekyc पूरा करते हैं और आपके अकाउंट में एक या दो किस्त आए हुए हैं तो आपको आने वाले समय में जितने भी किस्त बाकी है वो टोटल जोड़ करके आपके अकाउंट में पूरा मिलेंगे। तो आप अगर आपने अभी तक ekyc नहीं किया है तो आप करवा लें। और बात करें कि ekyc क्या अभी हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, तो आप नॉर्मल ब्राउज़र में जाएंगे ekyc करने के लिए। जैसे आप गूगल में जाते हैं, सर्च करते हैं pm kisan, तो आपके सामने pm kisan का वेबसाइट नज़र आ जाते हैं। इसके बाद जैसे ही आप उस वेबसाइट में घुसते हैं, उसके ब्राउज़र में घुसते हैं, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं नया ऑप्शन एक आया हुआ है ekyc का। जैसे ही आप ekyc पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने आधार नंबर डालने का ऑप्शन आता है। जैसे ही आप आधार नंबर वहाँ पे फिल करते हैं, उसके बाद आपके सामने एक ऑप्शन आता है मोबाइल नंबर डालने का। जैसे ही आप मोबाइल नंबर जो डालेंगे उसमें ओटीपी नहीं आएगा, जो आपका आधार कार्ड में रजिस्टर्ड है मोबाइल नंबर उसी में आपका ओटीपी आएगा। और ओटीपी आने के बाद जैसे ही आप ओटीपी वहाँ पे फिल करते हैं, इसके बाद सबमिट करते हैं, इसके बाद फाइनली वहाँ पे Invalide Otp करके एक ऑप्शन आता है और वहाँ पे ekyc पूर्ण नहीं हो रहा है। अभी कुछ एरर आ रहे हैं, Invalide Otp बता रहा है, तो यहाँ से नहीं हो रहा है। बात करें सीएससी से, अगर आप सीएससी में जाएंगे, सीएससी में आप देखेंगे वहाँ पे, तो जैसे कि नॉर्मल ब्राउज़र में भी जाएंगे pm kisan के वेबसाइट में, तो वहाँ पे कौन कॉर्नर पे देखने को मिल जाते हैं सीएससी लॉगिन। तो वहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं, सीएससी लॉगिन करते हैं, इसके बाद जब जाते हैं सीएससी के माध्यम से ekyc करने के लिए, जैसे आप क्लिक करते हैं तो वहाँ पे पेज ओपन नहीं होता है, कुछ एरर आ रहे हैं, वहाँ पे ओपन नहीं हो रहा है। तो अभी बात करें ekyc अभी पूरा नहीं हो पा रहा है, चाहे आप नॉर्मल ब्राउज़र से करें या सीएससी से करें। जैसे ही ये चीज़ें स्टार्ट होगी, चाहे सीएससी से हो या नॉर्मल ब्राउज़र से हो, उन दोनों चीज़ों से अगर जैसे ही ekyc होना स्टार्ट होता है, आप सभी लोगों को हमारे चैनल पे एक नया वीडियो देखने को मिल जाएंगे। और फाइनली पूरा प्रोसेस सीएससी का भी अलग वीडियो बनाएंगे और नॉर्मल ब्राउज़र से आप किस तरह से ekyc को करवा पाएंगे और कर पाएंगे उसके बारे में भी आपको नॉलेज मिलने वाले हैं। तो अगले वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, बाय।